प्रेटन विवाग में अभी तक सोलन में कोई भी प्रेटक स्थल विक्षित नहीं किया है। प्रेटन स्थल के तौर प्रेटक स्थल विक्षित होने की बाट जो रहे हैं। की उन्चाई पर है और यहां की खासवात यह है कि यह स्थान जहां पानी विजली की कोई करपना भी नहीं कर सकता है बहां पूरी आधुनिक सुधाएं दी जा रहे हैं। यही नहीं यहां आने वाले प्रेटकों को स्थाना भी खाने को मिलता है। अधिक चानकारी देती हुए प्रेटन स्थल को विक्षित करने वाले जग मोहन ने बताया कि वह की तरह के सासिक खेल यहां करवाए जा रहे हैं। ट्रैकिंग, हाइकिंग के सासाथ के सासिक खेल यहां करवाए जाते हैं। वह चाते हैं कि उनका प्रेटन स्थल भी प्रेटन विवाग की सूची में शामिल होना चाहिए। लेकिं उनकी काफी कोशिशों की बावजूर भी अभी तक प्रेटन विवाग से कोई उन्हें सकारात्मक उत्तर नहीं मिला है। अब सोलन होटल एसोसियेशन के साथ मिलकर मुख्या मंत्री से सोलन को प्रेटन की दिरिस्टी से विक्षिट करने की गुहार लगाने जा रहे हैं। आपर हम काफी एक्टिविटीज करवा रहे हैं जैसे हम स्टूडेंट्स और कॉर्परेट्स के लिए लिडर्शिप ट्रेनिंग हो गया, टीम बिलिंग प्रोग्रेम्स हो गया, और कुछ एडवेंचर स्पोर्स हो गया, लाइक हाई रोप कोशिज हो गया, जिप लाइंग, जिप लाइंग, रॉक लाइंग, रैपलिंग, वैले क्रोसिंग, जूंबा, मिडिटेशन, योगा, यह सारी चीज़े हम लोग यहां अपने दम पर करवा रहे हैं अभी और मैं चाहता हूं कि गवर्मेंट इसमें थोड़ा सा गर इनिशिटिव ले हमारी प्रदेश सरकार, तो इसको और भी बहुत आगे बढ़ाया जा सकता है, सरकार से एक दर्खास थे कि यहां पर एक तो हमारे रोल्स को अच्छा बनाएं और यहां टूरिजम को और थोड़ा इंप्रूव किया जाएं ताकि यहां डीटेव साहब को खासकर में रिक्वेस्ट करूँगा, कि यह यहां पर हमारी area जो है, ड्योफ होने वाले अभी जैसे धारों की धार का किला है, इसको ड्यूप किया जा सकता है, करूल का टिबा उसको ड्यूप किया जा सकता है, और यहां काफी अच्छा एक tourist hub बना जा सकता है